बारतिय टीम में जहां एक और अनुबवी विकेट की प्रबलेवाज दिनेश कार्तिक की दमाकेदार वापसी हो चुकी है वहीं साथ ही साउथ अपरिका सीरीज के लिए कप्तान बनाये गए विकेट की प्रबलेवाज रिशब पंत इन दिनों खराब फोर्म से गुजर रहे हैं पंत को आयरलेंड सीरीज के लिए आराम दिया गया है सवाल ये भी उठने लगे हैं कि दिनेश कार्तिक टीम में बने रहेंगे तो क्या अपंत को वर्ल्ड कप में बाहर बैठा दिया जाएगा टीम के पास अब मध्यम करम और विकेट किपिंग के बाकी विकल्प हैं ऐसे में T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम इंडिया का चैन का भी चुनोती पुरन रहेगा इस बीच साउथ अपरिका के पुरुव तेज गेंदबाज और संद्राइजर सेदराबाज के गेंदबाजी कोच डेल स्टेन ने बड़ा बयान दिया है डेल स्टेन ने कहा निश्चित रूप से कार्थिक ने अपनी जगए बना ली है उन्होंने कहा पंत को इस स्रंखला में अब चार मोके मिले हैं और वह वही गलती कर रहे हैं आप ये भी कह सकते हैं कि अच्छे खिलाडी अपनी गलतीयों से सीखते हैं लेकिन उसने ऐसा नहीं किया डिके हर बार सामने आये हैं और दिखाया है कि वह कितने कलास के खिलाडी हैं डेलने का मुझे लगता है कि यदि आप विश्चो कप जीतना चाहते हैं तो आप एक ऐसे विक्ति को तुनेंगे जो आपको विश्चो कप जीता सकता है डिके स्यांदार फर्म में हैं और अगर वै इस फर्म को जारी रखते हैं तो वै विश्चो कप के लिए बारतिया फ्लाइट के लिए लिखे के पहले नामों में से एक होंगे स्टेन ने सुकरवार कोर्दक्स नफिका के खिलाब कार्तिक की 27 गेंदों में 55 रण की पाली की परसंसा की उन्होंने का डिके स्यांदार फर्म में हैं ऐसा लग रहा है कि वै और बेतर हो रहा है उनकी विकेट केपिंग मान सिकता बहुत अच्छी है वै खेल को बहुत अच्छे से पढ़ते हैं वै जानते और समझते हैं कि गेंदवाज क्या करने जा रहे हैं सिरीज में अब तक की चार पालियों में कार्तिक ने 158.6 के स्ट्राइक रेट से 92 रन बनाए वहीं पंत ने चार पालियों में सिर्फ 15.6 के स्ट्राइक रेट से 77 रन बनाए